कोरोना महामारी और देशव्यापी लॉकडाउन के चलते पान किसानों को हो रहा है लाखों का नुकसान।
क्षेत्रीय विधायक देवीलाल धाकड़ ने किया पान के बरेजों में हो रहे नुकसान का निरीक्षण। पान किसानों ने बताया, भानपुरा में श्री सूर्यवंशी कुमरावत तंबोली समाज के लगभग 550 परिवार पान की खेती कर अपना जीवन यापन करते हैं। इस समय देश भर में लॉकडाउन के चलते समस्त पान मंडियां बंद हैं और पान मंडियों तक नहीं पहुंच पा रहा है, जिससे पान किसानों को भारी आर्थिक नुकसान का सामना करना पड़ रहा है और रोजी रोटी का संकट पैदा हो गया। पान ही ऐसी फसल है जिसमें शासन की ओर से किसी भी तरह की राहत राशि नहीं दी जाती और न ही पान को फसल बीमा में शामिल किया गया। पान किसानों ने विधायक को खराब हो रहे पान की फसल भी बताई। विधायक धाकड़ ने इस संबंध में मुख्यमंत्री को पत्र भी लिखा। समाज अध्यक्ष यशवंत रुद्रवाल ने बताया कि अगर पान किसानों की सुध नहीं ली गई तो पान किसान अपने परिवार का भरण पोषण कैसे करेंगे। भानपुरा में मार्च से मई तक लगभग 6 से 7 करोड़ रुपए का आर्थिक नुकसान पान किसानों को हुआ। एकमात्र आय का स्रोत है जिससे किसान अपने पूरे साल का गुजारा करता है।
लॉकडाउन के चलते जो भानपुरा के पान किसान हैं उनकी पूरी जो फसल है वो नष्ट हो चुकी है। इस विषय में आपको ज्ञापन भी दिया गया तो क्या इस बार प्रशासन से लॉकडाउन के चलते जो फसल नष्ट हुई इन लोगों की तो क्या कुछ राहत कोष इन तक पहुंच पाएगा?
एक्चुअल में क्या है कि हमारे लिए गर्व की बात है कि भानपुरा में अच्छी क्वालिटी का पान होता है और हमारे कुमरावत तमोली समाज के लोगों का मुख्य कृषि पान की खेती है। और मैं सौभाग्यशाली इसलिए हूँ मैं बचपन से ही इन लोगों से जुड़ा हुआ हूँ इस खेती से भी और इन सब समाज वालों से भी। और जो मुझे मालूम जानकारी मिली कि पान की खेती में और मुख्य व्यवसाय होने के कारण, इस लॉकडाउन के कारण, कोरोना के कारण बहुत बड़ा नुकसान हुआ है। तो मैंने स्वयं ने ही, मैं स्वयं ने मुख्यमंत्री को पत्र लिखा कि मैं, मेरे यहाँ कुमरावत तमोली समाज के लोगों का मुख्य व्यवसायी परिवार चलाने का एकमात्र जो है वो पान की खेती है। और पान की खेती में इस कोरोना के कारण और लॉकडाउन के कारण न तो पान मंडियों में बेच सके और उसके कारण काफ़ी पान खराब हो गया है। और मैंने ये भी लिखा है कि अब चूँकि बचा हुआ पान के लिए भी मंडियों में बेचने की अनुमति मिल जाए तो कुछ राहत उनको मिल जाएगी। ज्ञापन इन्होंने बाद में दिया, मैंने पहले ही पत्र लिख दिया था, मुझे इनके नुकसानी का एहसास और कुछ मित्रों से बात होने के बाद में हो गया था। तो मैंने वो पत्र भी लिखा मुख्यमंत्री को और फिर मैंने बात भी की। अब हालांकि अब इस कोरोना के चलते कितनी सहायता किस रूप में वो करवा सकेंगे, निश्चित रूप से मैं एक बार और बात करूंगा उनसे कि मैं किस वे में इनको सहायता की जा सकती है।